प्रेंड्स आपका दोस्त इपक भामरी एक बहुत ही शांदार कहानी के साथ आप लोगों के सामने हूँ एक राजा के दर्बार में बहुत बड़ा ग्यानी पंडित था उस पंडित को बहुत घमंड था कि मुझे इस दुनिया की हर बात का ग्यान है एक बार वो राजा के दर्बार से एक सजी धजी पालकी में अपने घर जा रहा था वापिस जिस रास्ते पर उसका काफिला चल रहा था अचानक गाइब हैं सराने वाला एक छोटा सा बच्चा उसके सामने आ गया और उसने पंडिजी के सिपाहियों से पूछा इतनी सुन्दर पालकी में कौन जा रहा है सिपाही ने जवाब दिया इसमें बहुत बड़े पंडिजी हैं बच्चे ने फिर पूछा पंडिद कौन होते हैं सिपाई ने जवाब दिया जिने बहुत ग्यान होता है वो पंडित होते हैं इस बाचीत के चलते सिपाईों ने पालकी को आराम करने के लिए रोग दिया बच्चे ने फिर पूछा इन पंडित जी को सब पता है इतने में पंडित जी गुसे से लाल पीले होते हुए पालकी से बाहर आ गए उन्होंने सिपाईों से पूछा ये कौन लड़का है भाई और ये यहाँ पे क्या कर रहा है सिपाईों ने जवाब दिया पंडिजी ये लड़का कुछ सवाल जवाब कर रहा है ऐसी बाते पूछ रहा है जिनका जवाब हमें पता नहीं है घमंड में चूर उस पंडित ने उस लढके से पूछा तुम्हें क्या पूछना है लड़का नीचे झुका और अपनी छड़ी से कुछ आडी तिरची लकीरें जमीन पर खीज दी और पंडिजी उसी पूछा क्या बता सकते हैं कि यह क्या है पंडिजी नहीं बता सके क्योंकि उनके पूरे घ्य जान के भंडार में ऐसा कहीं पर भी नहीं था और ये साप या रसी भी नहीं लग री थी लड़का हसने लगा और बोला क्या पंडिजी आप इतनी सी चीज भी नहीं बता सकते इतनी सी चीज भी नहीं आप जानते पंडिजी को हार माननी पड़ी पंडिजी ने बच्चे से प पूसु करता है दोस्तों पंडित जी के होश पाक्ता हुए उनका पूरे का पूरा ग्यान धरे का धरा रह गया दोस्तों इस कहानी से में हमें क्या संदेश मिलता है इस कहानी ने हमें क्या संदेश दिया इस कहानी ने हमें क्या मेसेज दिया इस कहानी ने हमें ये मेसेज दिय कि आप चाहे अपनी फिल्ड में कितने ही माहिर क्यों ना हो जाएं इस दुनिया का हर ग्यान आपको नहीं है दोस्तो अधरवाइस मत लीजेगा हम मेंसे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत ही छोटी छोटी एच्चिवमेंट कर लेते हैं और उसके बाद उन्हें लगता है कि मुझे इस दुनिया का सबसे ज़्यान है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो छोटी मोटी जॉप कर रहे हैं लाक रुपे की, सवा लाक की, दो लाक की, डाई लाक की, तीन लाक की और उनका एटिट्यूड ऐसा हो जाता है कि उन्हें इस दुनिया की हर बात पता है दोस्तो मैं कहना चाहता हूँ एक छोटा सा बच्चा इतने बड़े ग्यानी पंडित का घमंड चूर कर सकता है हमें ये मान के चलना चाहिए कि इस दुनिया का सारा घ्यान हमें नहीं है हम चाहे जो मर्जी भी हो, हम चाहे साइंटिस्ट क्यों ना बन जाएं लेकिन इस दुनिया का पूरा घ्यान हमें कभी नहीं होगा दोस्तो मैं अपने नेटवर्क मार्केटिंग के सारे दोस्तों से ये हाथ जोड के रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अपील करना चाहता हूँ कि हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुती छोटी काम्याबी के बाद भी अपने आपको नेट्वर मार्केटिंग इंडस्ट्री का पूरे का पूरा ब्रम्हांड जानने वाला इंसान मानने लग जाते हैं। मेरी आपसे हमबल रिक्वेस्ट है इस दुनिया में बहुत कुछ है सीखने को इस दुनिया का सारा ग्यान हमें नहीं मिल सकता हम चाहे जितने मर्जी एक्सपिरियंस हो जाएं हम इस दुनिया के पूरे ग्यान के मालिक कभी नहीं हो सकते इसलिए ये एटिट्यूड हमें तो हम सामने वाले को ऐसे दिखाते हैं जैसे मैं बहुत बड़ा हूं और वह बहुत चोटा है अगर आपको नेटवर्म मार्केटिंग में बुलंगियों को चूना है तो जिसके भी आप साथ बैटके बात कर रहे हैं उनके साथ बराबरी दिखाईए कि मैं भी आपके जैसा हूँ मैं भी आपके बराबर हूँ मैं भी आपके जैसा ही था मेरी सोच भी आपके जैसी थी मेरा एटिट्यूड भी आपके जैसा ही था मेरी दिन चरिया भी आपके जैसी थी लेकिन मैंने अपनी जिन्दगी में इन सब चीजों से एक नेक्स लेवल पार किया है दोस्तो कभी ये मत सोचिए कि आपको इस दुनिया में सब कुछ पता है हम इस पूरे ब्रम्हांड की अगर मैं बात करूं जिस शहर में आप रहते हैं जिस गली में आप रहते हैं जिस घर में आप रहते हैं जिस स्टेट में आप रहते हैं जिस अपने आपको इस दुनिया का सबसे बड़ा ज्यानी समझने की गलती ना करें। दोस्तो मुझे लगता है कि मेरा ये मेसेज आपको पसंद आएगा, आपको इस बात से अपनी जिंदगी में कुछ सुधार करने का मौका मिलेगा, और दोस्तो कहते हैं न, step by step अगर हमने छोटे मोटे सुधार किये, तो हमारी जिंदगी बड़े बड़े बदलाव की तरफ परिवर्तित होती जाती है। दोस्तो एक छोटा सा मेसेज आज देना चाहता था, इस मेसेज के साथ अपनी बात खदम करना चाहता हूँ, और एक बार फिर रिक्वेस्ट कि मेरी बात अगर पसंद आई हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल का बटन दबाईए, लाइक कीजिए, शेर कीजिए और मेरे साथ बने रहिए, विश आल दे बेस्ट, God bless you and thank you very much, thanks a lot. झाल झाल